Hello dear students, welcome back to our channel GyanLab. I hope आप लोगों की पढ़ाई अच्छी चल रही है और आप लोग अच्छे कंसंट्रेशन से पूरा मन लगाकर अपना अपना टाइम टेबल फॉलो कर रहे हैं। सिर्फ मैंने अचीव 90% वाली जो वीडियो बनाई थी वो टाइम पास के लिए नहीं बनाई थी। I hope आप लोग उसको ऑनेस्टली फॉलो कर रहे हैं और खुद के साथ ऑनेस्ट रहो, टाइम टेबल फॉलो करो तो आपका परसेंटेज दूर नहीं है, you will definitely achieve your goal. Okay, तो आज हम, अ, human health and diseases का फोर्थ सेशन कंटिन्यू करने वाले हैं। आज के सेशन में हम पढ़ेंगे जो हमारे innate immunity के पांच फिजिकल बैरियर्स थे, मतलब पांच बैरियर्स थे जिसके वजह से हम बीमार नहीं होते हैं। तो वो बैरियर्स कौन-कौन से थे? बैरियर मतलब रुकावट जो हमको माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बचाती है, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के लिए जो रुकावटें हैं वो कौन सी कौन सी रुकावटें हैं। तो वो पांच जो पर्टिकुलर बैरियर्स हमको दिए गए हैं उसमें से एक बैरियर हमने सेशन थ्री में कंप्लीट किया है। आज के सेशन में हम बाकी के चार बैरियर्स कंप्लीट करेंगे। अब तक हमने human health and diseases chapter में क्या-क्या टॉपिक कवर किया, इंट्रोडक्शन कवर किया। इंट्रोडक्शन में हेल्थ क्या होता है, हाइजीन क्या होता है वो पढ़ा, रेजिस्टेंस क्या होता है वो पढ़ा। फिर उसके बाद हमने देखा इम्यूनिटी के बारे में, what is immunity, what is immune system, what is immunology, what is antigen, what is antibody, ये डेफिनेशंस हमने देखे। इम्यून सिस्टम का एक स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक होता है that it can differentiate between own cells and other cells, मतलब own body cells and other outside cells, that is between antigen and our own body cells. फिर उसके बाद हमने देखा types of immunity. Types of immunity में हमने दो वर्ड पढ़े, एक होता है innate immunity या जिसको हम बोलते हैं इनहेरिटेड और इनबॉर्न इम्यूनिटी, जो बच्चे को पैदाइशी के साथ मिलती है, जब वो पैदा होता है तो उसको ये इम्यूनिटी अपनी मदर से मिलती है। This is inherited. Inherited मतलब पेरेंट्स से ये इम्यूनिटी बच्चे को मिली है। और दूसरी टाइप की इम्यूनिटी के बारे में हमने पढ़ा अक्वायर्ड इम्यूनिटी। इसका हमने थ्योरी ज़्यादा नहीं देखा, हमने सिर्फ नाम पढ़ा। अक्वायर्ड मतलब क्या होता है, इसका दूसरा नाम है अडेप्टिव इम्यूनिटी। इसको अडेप्टिव क्यों बोलते हैं या अक्वायर्ड क्यों बोलते हैं, क्योंकि आप ये पैदा होने के बाद लेते हो, मतलब इम्यूनाइजेशन और वैक्सीनेशन के थ्रू आपको अक्वायर्ड इम्यूनिटी दी जाती है। तो हम पढ़ रहे थे innate, innate immunity का इंट्रोडक्शन और उसके पांच बैरियर्स। सबसे पहले हमने लास्ट सेशन में कवर किया epithelial surface के बारे में। epithelial surface यानी कि आपके जो स्किन के सेल्स होते हैं, आपके नोज के अंदर जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, रेस्पिरेटरी ट्रैक में जो म्यूकस मेम्ब्रेन होते हैं, कैसे ये बाहर से आने वाले फॉरेन एंटीजन को अपनी बॉडी में ट्रैप कर लेते हैं या बॉडी के अंदर घुसने नहीं देते हैं। ये हमने पढ़ा फर्स्ट फिजिकल सरफेस के बारे में, मतलब फर्स्ट बैरियर के बारे में। अब आज के सेशन में हम कंटिन्यू करेंगे about second, third, fourth and fifth barrier. अब तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करना किया है तो आपको पता है क्या करना है कि सब्सक्राइब कर लो। ओके, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लो। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज के सेशन में जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है that is anti microbial substances in blood and tissues. मतलब आपके जो ब्लड हैं और आपके जो टिश्यू है, इसमें कुछ ऐसे एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंसेस प्रोड्यूस होते हैं जो आपकी बॉडी को फॉरेन पार्टिकल से प्रोटेक्ट करते हैं। हमने क्या बोला था कि आपका जो epithelial surface वाला बैरियर है, मतलब जो एपिडर्मल लेयर है, एपिथेलियल लेयर है, ये बाहर की जो लेयर है ये ऑर्गेनिजम्स को अंदर जाने से प्रोटेक्ट करती है। लेकिन समझो किसी रीज़न के वजह से वो ऑर्गेनिज्म बहुत छोटा है और वो अंदर तक पहुंच गया, उसको कोई लेयर नहीं रोक पाई, तो अब अंदर जाने के बाद हमारे जो बॉडी के फाइटर सेल्स है, जो लिम्फोसाइट्स है, हमारी बॉडी के जो फाइटर सेल्स हैं, वो फाइटर सेल्स क्या बनाएंगे? एंटीजन को देखकर वो हमारी बॉडी में एंटीबॉडी प्रिपेयर करेंगे। क्या प्रिपेयर करेंगे? एंटीजन को देखते ही वो हमारी बॉडी में एंटीबॉडी प्रिपेयर करते हैं। तो उस एंटीबॉडी को, या कभी-कभी बाहर से कोई एंटीजन आता है तो हमारी बॉडी उसको देखकर दूसरे फाइटर सेल्स प्रोड्यूस करती है। मतलब किसी भी तरीके से, चाहे तुम एंटीबॉडी बनाओ चाहे दूसरे फाइटर सेल्स बनाओ, हमारा गोल क्या है कि जो एंटीजन हमारी बॉडी में हमको बीमार करने के लिए आया है, हमको उस एंटीजन को डिस्ट्रॉय करना है। तो हमारी बॉडी में जो सब्सटेंसेस प्रोड्यूस होंगे उसको हम बोलेंगे एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंस। माइक्रोबियल मतलब जो बाहर से कोई फॉरेन पार्टिकल आपके बॉडी में आया है, बाहर से कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपकी बॉडी में आ रहा है, उसको मारने के लिए आप एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंस बना रहे हो। So anti microbial substance which is present in blood and in tissues. तो आपके ब्लड और आपके टिश्यूज में कौन से एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंसेस प्रोड्यूस होते हैं? The complement system contains more than 30 serum proteins. Complement system मतलब क्या होता है? ये कॉम्प्लीमेंट मतलब तारीफ करना नहीं होता है। वो जो दूसरा वाला कॉम्प्लीमेंट है उसमें यहाँ पर आई रहता है, पी एल आई रहता है, उसकी स्पेलिंग अलग है और ये कॉम्प्लीमेंट की स्पेलिंग अलग है। कॉम्प्लीमेंट कैस्केड, देखो यहाँ पे एक वर्ड लिखा है मैंने, कॉम्प्लीमेंट कैस्केड। कैस्केड मतलब क्या होता है? स्टेप बाय स्टेप कोई पाथवे फॉलो करना। कैस्केड करना मतलब क्या होता है? स्टेप बाय स्टेप जब कोई पाथवे आप फॉलो करते हो, जब कोई फ्लो चार्ट आप फॉलो करते हो, तो उसको हम कैस्केड बोलते हैं। तो कॉम्प्लीमेंट मतलब क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट मतलब आपकी बॉडी में कुछ ऐसे केमिकल्स या ऐसे सेल्स प्रोड्यूस हो रहे हैं जो कब प्रोड्यूस होंगे? जब आपकी बॉडी में कोई फॉरेन पार्टिकल, फॉरेन पार्टिकल या फॉरेन एंटीजन एंटर करेगा, इन्वेड करेगा, तब ही आपकी बॉडी में ये सिस्टम एक्टिवेट होगा। आपकी बॉडी में ये सिस्टम हमेशा एक्टिवेटेड नहीं रहता है। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम का मतलब है ऐसा सिस्टम जो हमारी बॉडी में तब एक्टिवेट होगा जब भी कोई बाहर का फॉरेन पार्टिकल बॉडी के अंदर एंटर करेगा। ये सिस्टम एक्टिवेट करके क्या करता है? ये सिस्टम जब एक्टिवेट होता है तो ये कुछ ऐसे स्पेसिफिक केमिकल्स या ऐसे स्पेसिफिक सेल्स बनाता है जिसको हम सीरम प्रोटीन्स बोलते हैं, जो हमको इन्वेडिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म से प्रोटेक्ट करें। इन्वेडिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म मतलब जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अंदर घुस रहे हैं, बॉडी के अंदर आ रहे हैं, घुसपैठिए। So the complement system, it contains more than 30 serum proteins. Serum मतलब आपका ब्लड फ्लूइड। हमने सर्कुलेशन और रेस्पिरेशन वाले चैप्टर में बार-बार सीरम का एक्सप्लेनेशन देखा है। सीरम मतलब क्या होता है? आपका ब्लड का लिक्विड। तो उसमें जो प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं उसमें अप्रॉक्सीमेटली 30 अलग-अलग टाइप की 30 different types of proteins are present Which are produced when your complement system is stimulated. मतलब जब आपका कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट होता है तब आपकी बॉडी में ये सीरम प्रोटीन्स बनती हैं। 30 की 30 प्रोटीन एक साथ नहीं बनती है, डिपेंड करता है कौन सा एंटीजन आया है तो उसके अगेंस्ट कौन सा प्रोटीन बनाना है। प्रोटीन क्यों बना रहे हैं? क्योंकि antibody is nothing but protein. जब भी कोई एंटीजन बॉडी में आता है तो हमारी बॉडी उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी प्रोड्यूस करती है या फिर सेल्स प्रोड्यूस करती है। तो कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जो कब एक्टिवेट होगा? जब बॉडी में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एंटर करेंगे। So the complement system contains more than 30 serum proteins circulating in the blood in an active state. तो यहाँ पर हमको क्या बोला गया है कि ये जो आपका कॉम्प्लीमेंट सिस्टम के जो 30 प्रोटीन्स है, 30 और more than 30 proteins which are present in our blood, they keep circulating in the body. ये क्या बताया जा रहा है कि ये आपके ब्लड में, आपकी बॉडी में कंटिन्यूअसली सर्कुलेट होते रहते हैं। कुछ प्रोटीन्स बन, मतलब कुछ प्रोटीन्स पहले से नहीं बने हुए होते हैं, कुछ प्रोटीन्स माइक्रो ऑर्गेनिज्म के आने के बाद बनते हैं और कुछ प्रोटीन्स पहले से प्रेजेंट हैं। कुछ प्रोटीन्स एक्टिव होंगी, कुछ प्रोटीन्स इनएक्टिव होंगी। तो यहाँ पर ये जो बोला है ना, कंफ्यूज नहीं होना है। क्या बोला गया है हमको यहाँ पर? They keep circulating in the blood in an active state. सारे प्रोटीन्स एक्टिव नहीं होते हैं, बहुत सारे प्रोटीन्स इनएक्टिव स्टेट में रहते हैं, लेकिन कुछ प्रोटीन्स जो कंटिन्यूअसली आपके ब्लड में प्रेजेंट है वो एक्टिव स्टेट में होते हैं। जो प्रोटीन्स, मतलब जो स्पेसिफिक प्रोटीन्स होते हैं जो किसी पर्टिकुलर टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मारने के लिए ही बनते हैं, वो प्रोटीन्स हमेशा एक्टिव नहीं होते हैं, वो प्रोटीन्स इनएक्टिव स्टेट में रहते हैं। जब कोई पर्टिकुलर एंटीजन आएगा बॉडी में और मुझे उसी एंटीजन के ऊपर अटैक करना है तब वो प्रोटीन्स एक्टिव होंगे। तो प्लीज़ इस चीज़ को अच्छे से समझो कि आपके ब्लड में नेचुरली कुछ सीरम प्रोटीन्स सर्कुलेट हो रही है, लेकिन वो सारे सीरम प्रोटीन्स एक्टिव नहीं होते, उसमें से कुछ एक्टिव होते हैं, कुछ इनएक्टिव होते हैं। क्योंकि अगर सारे सीरम प्रोटीन्स एक्टिव रहेंगे तो है, ऐसा भी हो सकता है कि वो आपके ही बॉडी के सेल्स के ऊपर अटैक करने लग जाए। मतलब अगर उनको बाहर का कोई फॉरेन पार्टिकल नहीं दिख रहा है लेकिन उनको किसी को तो मारना है, तो ऐसा ना हो जाए कि वो खुद को अटैक करने लगे। इसीलिए सारे सीरम प्रोटीन्स एक्टिवेट नहीं होते हैं, इसको अच्छे से समझो। थ्योरी में भले ही ऐसा दिया है लेकिन मैं आपको एक्चुअल कॉन्सेप्ट बता रही हूँ। तो एग्जाम में लिखते वक्त आप टेक्स्ट बुक का कंटेंट ही लिखोगे, लेकिन अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको ये पता होना चाहिए that all the serum proteins are not active all the time. Some serum proteins get activated only after entry of micro organism. तो फिलहाल के लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना याद रखो कि आपके ब्लड में 30 प्रोटीन्स होते हैं, अप्रॉक्सीमेटली 30 और more than 30 serum proteins are present which keep circulating in the blood for protection from antigen. Okay, the presence of microbial pathogens activates the complement cascade to eliminate pathogen. अब भी जस्ट जो मैं आपको एक्सप्लेन कर रही थी, देखो यहाँ पे बोला है, इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि मेरा जो कॉन्सेप्ट है वो फॉलो करो, एकदम ब्लाइंडली टेक्स्ट बुक के वर्ड को मत फॉलो करो। यहाँ पर क्या बोला गया है, जैसे आपका कोई माइक्रो, माइक्रोबियल पैथोजन, मतलब बाहर से जैसे ही कोई एंटीजन आपकी बॉडी में एंटर करेगा तो जैसे ही कोई माइक्रोबियल पैथोजन आपकी बॉडी में प्रेजेंट होगा या एंटर करेगा, वो क्या एक्टिवेट करेगा? वो आपकी बॉडी में घुसकर कॉम्प्लीमेंट कैस्केड सिस्टम एक्टिवेट कर देगा। मतलब ऐसा सिंपल भाषा में अगर मैं बोलूँ कि बाहर से कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म मेरी बॉडी में एंटर कर रहा है तो मेरी बॉडी के सेल्स उसको डिटेक्ट करते हैं कि अरे ये तो कुछ अलग है, ये अपनी बॉडी का सेल नहीं है, ये कुछ बाहर से आया हुआ सेल लग रहा है। तो जैसे हमारे बॉडी को भनक पड़ती है कि ये तो बाहर से आया हुआ सेल है, हमारी बॉडी तुरंत सबसे पहला काम करती है कॉम्प्लीमेंट कैस्केड को एक्टिवेट कर देना। हमारी बॉडी किसको एक्टिवेट करती है? कॉम्प्लीमेंट कैस्केड। मतलब ऐसे बहुत सारे स्टेप्स है, बहुत सारा एक पाथवे है। पहले एक सेल ट्रिगर होगा, फिर दूसरा सेल ट्रिगर होगा, फिर तीसरा सेल ट्रिगर होगा, फिर चौथा सेल ट्रिगर होगा, ऐसे एक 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 करके अलग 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 सेल्स एक्टिवेट होते हैं और फाइनली आपको आपका केमिकल मिलता है, आपको आपका एंटीबॉडी मिलता है। तो इस पूरे पाथवे को हम कैस्केड बोलते हैं। कैस्केड मतलब क्या होता है? कोई भी पर्टिकुलर प्रोटीन बनाने के लिए या कोई भी पर्टिकुलर एंटीबॉडी बनाने के लिए आपको जो step by step path follow करना पड़ता है, उस स्टेप बाय स्टेप रास्ते को हम बोलते हैं कैस्केड। ओके, तो जैसे ही आपके ब्लड में, जैसे ही आपकी बॉडी में कोई भी माइक्रोबियल पैथोजन एंटर करेगा, प्रेजेंट दिखाई देगा, your complement cascade system will get activated. और ये अपना कॉम्प्लीमेंट सिस्टम एक्टिवेट होके क्या करेगा? सीरम प्रोटीन्स बनाएगा। जो ऑलरेडी सीरम प्रोटीन्स प्रेजेंट है वो उनको एक्टिवेट करेगा, और जो सीरम प्रोटीन्स प्रेजेंट नहीं थे तो पहले उनको बनाएगा और फिर सारे सीरम प्रोटीन्स मिलकर या स्पेसिफिक सीरम प्रोटीन जाकर हमारे पैथोजन को एलिमिनेट कर देगी। Okay, I hope you are understanding. क्या बोला हमको फर्स्ट टू पॉइंट्स में कि आपकी बॉडी में नेचुरली कुछ सीरम प्रोटीन्स प्रेजेंट रहते हैं जो बाहर से आने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को मारने के लिए रेडी रहते हैं, लेकिन सारे प्रोटीन्स एक्टिव नहीं होते हैं। कुछ प्रोटीन्स कब एक्टिव होते हैं? जब आपकी बॉडी में माइक्रोबियल पैथोजन एंटर करता है तो आपकी बॉडी उन सेल्स को डिटेक्ट करती है और फिर आपके कॉम्प्लीमेंट कैस्केड सिस्टम को वो एक्टिवेट करती है और फिर उस कैस्केड से बने हुए एंटीबॉडी आपके पैथोजन को एलिमिनेट कर देते हैं। यहाँ तक समझा? All right. The interferons are a class of cytokines released by virally infected cells and certain white blood cells to stimulate other cells to protect themselves from viral infection. अच्छे से समझो क्या बोल रही हूँ मैं। यहाँ पर हमको एक एग्जाम्पल दिया है कि ऐसा कौन सा, आप पूछोगे कि मैम ये जो थर्टी सीरम प्रोटीन्स हैं मतलब इनके एग्जाम्पल क्या है, तो इसमें से एक एग्जाम्पल है इंटरफेरॉन। इंटरफेरॉन एक ऐसे टाइप का केमिकल है, एंटीबॉडी के ना अलग अलग क्लासेस होते हैं। क्लास मतलब जैसे आपने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा था ना, फाइलम पढ़े थे आपने, kingdom Animalia, kingdom Plantae, kingdom Monera, kingdom ऐसे बहुत सारे पांच अलग अलग किंगडम फंजाई, किंगडम प्रोटिस्टा, ऐसे पांच अलग अलग आपने किंगडम सिस्टम पढ़ा था। फिर उसके अंदर आपने फाइलम पढ़े, फाइलम के अंदर आपने फिर और भी ऑर्डर, जीनी, स्पीशीज ये सब पढ़ा। तो उसी तरीके से एंटीबॉडी की भी अलग अलग क्लास होती है, ओके, मतलब अलग अलग कैटेगरीज। कंफ्यूजन को अवॉइड करने के लिए मैं सिंपल भाषा में बोलती हूँ कि जो सीरम प्रोटीन्स होते हैं या आपके बॉडी में जो एंटीबॉडी प्रोड्यूस होती है उस एंटीबॉडीज की अलग अलग कैटेगरीज होती है। तो उनमें से एक कैटेगरी है साइटोकाइंस। एक कैटेगरी कौन सी है? साइटोकाइंस। साइटोकाइंस मतलब ऐसी ऐसे केमिकल्स जो आपके सेल को किल कर दे, ऐसे केमिकल्स जो आपके सेल को किल कर दे। Cytokines, cyto means cell and kine means kill करना, मतलब किसी भी चीज को बीच में से डिवाइड कर देना, ब्रेक कर देना, डिस्ट्रॉय कर देना। तो ऐसे पर्टिकुलर केमिकल को हम बोलते हैं साइटोकाइंस। मतलब किसी सेल से ऐसा केमिकल बन रहा है जो दूसरे सेल को पूरी तरीके से तबाह कर देगा। तो ये जो इंटरफेरॉन्स है, it is a type of serum protein only, ये एक तरीके का सीरम प्रोटीन है, लेकिन ये कौन से कैटेगरी को बिलोंग करता है, कौन से क्लास को बिलोंग करता है? It belongs to cytokines. So the interferons are a class of cytokines. इसको आप सॉल्युबल प्रोटीन या फिर सीरम प्रोटीन बोल सकते हो जो आपके ब्लड में प्रेजेंट है। ऑब्वियस सी बात है ये सॉल्युबल है इसीलिए तो ब्लड में फ्लो हो रहा है। ब्लड में अगर कोई चीज़ सॉलिड बैठ जाएगी तो वो आ, आपकी पूरी बॉडी में पहुंचेगी क्या? नहीं, वो सॉलिड सॉल्युबल होनी चाहिए, लिक्विड होनी चाहिए, तभी वो प्रोटीन आपकी पूरी बॉडी में सर्कुलेट होगी। सो, ये जो इंटरफेरॉन्स है, ये इंटरफेरॉन्स एक ऐसे टाइप के पर्टिकुलर कैटेगरी को बिलोंग करते हैं। The interferons belong to the class of cytokines which are released by virally infected cells. ये इंटरफेरॉन्स कौन रिलीज करता है? समझो आपके बॉडी के ये हेल्दी सेल्स हैं, वेट हाँ I will draw it. समझो आपके बॉडी के ये हेल्दी सेल्स हैं और इस कुछ सेल्स के ऊपर वायरस ने अटैक कर दिया है। कुछ सेल्स के ऊपर क्या हो गया है, वायरसेस ने अटैक कर दिया है। ये आपके बॉडी के हेल्दी सेल्स हैं और इनमें से एक दो सेल्स के ऊपर वायरस आके अपना अटैक कर रहा है। तो अभी समझो कि इस सेल के ऊपर वायरस ने अटैक किया है, तो जो सेल वायरस से इन्फेक्ट हो जाता है, मतलब जिस सेल में वायरल इन्फेक्शन होता है, it is released by virally infected cells. तो जिस सेल में वायरस इन्फेक्शन हो जाता है वो सेल्स इंटरफेरॉन प्रोड्यूस करते हैं। वो सेल्स क्या करते हैं? इंटरफेरॉन्स प्रोड्यूस करते हैं, ऐसे आए इंटरफेरॉन प्रोड्यूस करते हैं। और और भी कुछ वाइट ब्लड सेल्स है हमारी बॉडी में जो B lymphocytes, T lymphocytes present है, तो उनमें से भी थोड़ा थोड़ा इंटरफेरॉन रिलीज होता है। मतलब ये इंटरफेरॉन जो है, ये इंटरफेरॉन दो अलग अलग टाइप के सेल्स से बनता है। हमारी जिन सेल्स ने वायर जिन सेल्स के ऊपर वायरस ने अटैक किया है उन सेल्स से भी इंटरफेरॉन रिलीज होता है, और बॉडी में थोड़े बहुत जो वाइट ब्लड सेल्स हैं, सर्टन वाइट ब्लड सेल्स, मतलब बहुत सारे वाइट ब्लड सेल्स हैं हमारी बॉडी में, और अलग अलग टाइप के वाइट ब्लड सेल्स प्रेजेंट है, मोनोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स, ऐसे अलग अलग टाइप के वाइट ब्लड सेल्स प्रेजेंट है। तो कुछ वाइट ब्लड सेल्स ऐसे स्पेसिफिक हैं जो इंटरफेरॉन रिलीज करते हैं जब बॉडी में वायरस घुसता है।
तो ये इंटरफेरॉन का काम क्या है? इंटरफेयर करना। किसके साथ इंटरफेयर करना? वायरस और सेल के बीच में इंटरफेयर करना। मतलब अभी समझो कि किसी एक पर्टिकुलर सेल के ऊपर वायरस ने अटैक कर दिया है तो अब वो सेल तो नहीं बचने वाला है, लेकिन वो सेल अपनी कुर्बानी देके बाकी के सेल्स को बचाता है। So the interferons, they belong to a class of cytokines and they are released by virally infected cells and certain white blood cells to stimulate other cells. ये इस सेल में से, मतलब जिस सेल में वायरस ने अटैक कर दिया है उस सेल में से जो इंटरफेरॉन निकलेगा वो इंटरफेरॉन्स दूसरे सेल्स को स्टिमुलेट करेगा कि अरे तुम लोग भागो भागो भागो, मेरे ऊपर वायरस का अटैक हुआ है, मैं तो बचने वाला नहीं हूँ, पर तुम लोग खुद को बचा लो। तो जब ये इन्फेक्टेड सेल्स में से जो इंटरफेरॉन्स रिलीज होते हैं वो इंटरफेरॉन क्या करेंगे, वो दूसरे सेल्स को स्टिमुलेट करेंगे और वो दूसरे सेल्स अपने बाहर एक प्रोटेक्टिव कोटिंग बना लेंगे। वो दूसरे सेल्स क्या कर लेंगे, अपने अपने बाहर एक प्रोटेक्टिव कोटिंग बना लेंगे ताकि ये वायरस उस बचे हुए सेल्स के ऊपर अटैक ना कर सके। So it stimulate other cells to protect themselves from viral infection. समझ में आया आपको क्या बोला हमने? हमने क्या पढ़ा यहाँ पर एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंसेस वाले पार्ट में कि आपकी बॉडी में कॉम्प्लीमेंट सिस्टम, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम मतलब एक ऐसा पर्टिकुलर सिस्टम है, ऐसे पर्टिकुलर एंटीबॉडीज है आपकी बॉडी में जिनको आप सीरम प्रोटीन्स बोलते हो और ये आपके ब्लड में फ्लो होती हैं। कुछ प्रोटीन्स नेचुरली एक्टिव होती हैं, कुछ प्रोटीन्स माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर आने के बाद एक्टिवेट होती है। तो उन प्रोटीन्स को एक्टिवेट कौन करता है? Cascade system. Complement cascade system हमारे उन प्रोटीन्स को एक्टिवेट करता है ताकि वो प्रोटीन हमारे पैथोजन को ढूंढ के उसको किल कर सके। एलिमिनेट करना मतलब निकाल देना, किल कर देना। और ऐसा ही एक केमिकल का एग्जाम्पल है इंटरफेरॉन। ये इंटरफेरॉन्स आपकी बॉडी में कब बनते हैं? जब आपका कोई हेल्दी सेल वायरस से इन्फेक्ट हो जाता है। जब आपके किसी हेल्दी सेल के पास वायरस जाके उसके ऊपर अटैक करता है तो वो बेचारा जो सेल मरने वाला है, जिसके ऊपर वायरस ने अटैक कर दिया है, वो सेल इंटरफेरॉन रिलीज करता है। और थोड़े बहुत वाइट सेल्स भी ऐसे हैं जो इंटरफेरॉन रिलीज करते हैं ताकि बाकी के बचे हुए सेल्स खुद को प्रोटेक्ट कर सकें और वायरस के इन्फेक्शन में ना आए। समझ में आई आपको बात? फ्रॉम वायरल इन्फेक्शन आएगा इधर, फ्रॉम वायरल इन्फेक्शन, ये मैंने थोड़ा सा गलत लिख दिया। ओके, तो I hope आपको ये वाला टॉपिक अच्छे से क्लियर है। जो सेकंड बैरियर था anti microbial substances in blood and tissues, वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम बढ़ते हैं थर्ड बैरियर की तरफ। देखो आ, हम क्या पढ़ रहे हैं कि innate immunity हमको कैसे प्रोटेक्ट करती है। सबसे पहले तो हमारे पास epithelial surface है, मतलब बाहर की लेयर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को अंदर घुसने से रोकेगी। लेकिन अगर बाहर की एपिथेलियल लेयर या म्यूकस मेम्ब्रेन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रोक नहीं पाए और वो ब्लड तक पहुंच गए माइक्रो ऑर्गेनिज्म, तो कॉम्प्लीमेंट कैस्केड सिस्टम एक्टिवेट होगा। कॉम्प्लीमेंट कैस्केड सिस्टम के वजह से भी अगर वो पर्टिकुलर वायरस या पर्टिकुलर पैथोजन नहीं मरा तो आपकी बॉडी में थर्ड लेवल आता है उस पर्टिकुलर वायरस को मारने के लिए, that is cellular factors in innate immunity. मतलब अगर इस प्रोटीन से वो पर्टिकुलर पैथोजन नहीं मरा तो फिर सेल्स रिलीज होंगे। मतलब पहले हमने प्रोटीन बनाया ताकि हमारा पैथोजन मर सके, जो हमने बनाया नहीं, ब्लड में ऑलरेडी मेजर प्रोटीन्स प्रेजेंट थे, हमने कुछ बाहर से स्पेशल बनाया नहीं है। ये कॉम्प्लीमेंट कैस्केड सिस्टम भी क्या करता है, ये कॉम्प्लीमेंट कैस्केड सिस्टम भी कुछ प्रोटीन्स बनाता है, नहीं तो ज़्यादातर जो प्रोटीन्स पहले से प्रेजेंट है उनको ये एक्टिवेट करने का काम करता है। तो सबसे पहले हम खुद को कैसे प्रोटेक्ट कर रहे थे, मतलब समझो हमारी बॉडी के बाहर पांच लेयर है। सबसे पहली लेयर है स्किन, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को अंदर नहीं आने देती है। अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म अंदर आ भी गया, ब्लड तक पहुंच भी गया, तो हमारे ब्लड में सीरम प्रोटीन्स प्रेजेंट हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर आने के बाद एक्टिवेट हो जाते हैं। कॉम्प्लीमेंट कैस्केड सिस्टम उनको एक्टिवेट कर देता है और वो प्रोटीन्स हमारे पर्टिकुलर पैथोजन को मार देती है, एलिमिनेट कर देती है। लेकिन अगर वो प्रोटीन भी उनको एलिमिनेट नहीं कर पाई तो फिर हमारी बॉडी में कुछ पर्टिकुलर सेल्स प्रोड्यूस होते हैं। क्या प्रोड्यूस होते हैं? कोई पर्टिकुलर स्पेशल टाइप के सेल्स बनाए जाते हैं। तो उस बैरियर को हम बोलते हैं third barrier, which is cellular factor. Cellular factors मतलब प्रोटीन से काम नहीं बना तो अब हम सेल्स से अटैक करेंगे। ओके, तो कौन से सेल्स हैं जो हमको प्रोटेक्ट करेंगे? Natural defence against any microbial invasion. Microbial invasion मतलब माइक्रोबियल एंट्री। आपके बॉडी में कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जब एंट्री लेता है तो उससे खुद को बचाने के लिए आप जो प्रोटेक्शन करते हो उसको हम बोलते हैं नेचुरल डिफेंस। डिफेंस मतलब protection. So natural defence against मतलब बिना किसी दवाई के ये सब नेचुरली आपकी बॉडी में हो रहा है, क्योंकि हम innate immunity पढ़ रहे हैं ना। इन्नेट मतलब इनबॉर्न इम्यूनिटी जो आपको मदर से मिलती है। So natural defense against any microbial invasion into blood and tissues is mediated to a large extent by phagocytic cells. तो ये नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म जो है, जो ब्लड और टिश्यूज में आपको प्रोटेक्ट करते हैं। देखो आपके सीरम प्रोटीन्स आपको प्रोटेक्ट नहीं कर पाए, इसीलिए तो ये सेल इन्फेक्ट हो गया, करेक्ट ना। तो अब बचे कुछ सेल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पे इंटरफेरॉन रिलीज हुआ। इंटरफेरॉन ने क्या बोला बाकी के सेल्स को कि तुम भागो, तुम खुद को बचाओ। तो अब वो बाकी के सेल्स जो है वो खुद को बचाने के लिए क्या करेंगे, फैगोसाइटिक सेल्स प्रोड्यूस करेंगे। ये जो बाकी के सेल्स हैं वो खुद को बचाने के लिए क्या प्रोड्यूस करेंगे, फैगोसाइटिक सेल्स प्रोड्यूस करेंगे। फैगोसाइटिक सेल्स किसी भी सेल से नहीं बनता है, ये स्पेसिफिक टाइप के व्हाइट ब्लड सेल्स से ही बना सकते हैं। Okay, so natural defence system किसकी मदद से हम कंप्लीट कर सकते हैं? It can be completed with the help of phagocytic cells. और ये फैगोसाइटिक सेल का क्या फंक्शन है? This is the function of phagocytic cell which ingest and destroy micro organisms. Phagocytic cells का क्या काम होता है? देखो फैगोसाइटिक सेल्स ऐसे दिखाई देते हैं, मतलब आप उसको ऐसा इमेजिन कर सकते हो। ऐसे कोई पर्टिकुलर पैकमैन करके कोई कार्टून आता था, I don't know, मेरे बच्चे मुझे बोलते हैं कि पैकमैन करके कोई कार्टून आता है जो अपने सामने दिखने वाले सारे सेल्स को खा जाता है। तो समझो ऐसे कोई पर्टिकुलर पैथोजन है यहाँ पे, तो ये फैगोसाइटिक सेल्स क्या करेंगे, ये फैगोसाइटिक सेल्स आगे आगे बढ़ेंगे और इन सारे माइक्रो पैथोजेंस को खा जाएंगे। सो दे इंजेस्ट, इंजेस्ट करना मतलब निगलना। So these phagocytic cells ingest and destroy the pathogen. Okay, Phagocytic cells, it was discovered by Metchnikoff in 1882 and they are grouped as. Phagocytic cells के दो अलग-अलग ग्रुप्स हमको बताए गए हैं। First is macrophages and second is macrophages. दो अलग-अलग ग्रुप्स हमको कौन से बताए गए हैं, एक है माइक्रोफाज और एक है मैक्रोफाजेस। माइक्रोफाज के बारे, माइक्रोफाज मतलब छोटे से छोटे मैक्रोफाजेस, तो उसके ऊपर इतना ध्यान मत दो, आप सिर्फ इतना समझो कि फैगोसाइटिक सेल्स का काम है किसी भी पैथोजन को निगल के उसको डिस्ट्रॉय कर देना। इंजेस्ट करना मतलब क्या होता है, निगल लेना। तो उन फैगोसाइटिक सेल्स को हम बोलते हैं मैक्रोफाज। क्या बोलते हैं उन फैगोसाइटिक सेल्स को हम मैक्रोफाज बोलते हैं। ये मैक्रोफाज क्या करते हैं, दे रिमूव फॉरेन पार्टिकल्स और we can call them antigen that enter into the body. हमारी बॉडी में जो भी फॉरेन पार्टिकल एंटर करेगा, फॉरेन पार्टिकल को ही हम एंटीजन बोलते हैं, तो हमारी बॉडी में जो भी फॉरेन पार्टिकल एंटीज-, अ, एंटर करेगा उसको ये मैक्रोफाजेस निगल लेंगे, उसको एनगल्फ कर लेंगे, खा लेंगे और ख़त्म कर देंगे बॉडी में से। A class of lymphocytes called natural killer cells is important in non-specific defense against viral infections and tumors. जैसे हमने बोला कि आपकी बॉडी में अलग-अलग क्लासेस बनाई गई हैं, आपके बॉडी के अंदर अलग-अलग ग्रुप्स हैं जो अलग-अलग चीज़ें बनाती हैं। जैसे साइटोकाइन क्लास क्या बनाती है, this class of cytokine it produces interferon. इस क्लास से क्या प्रोड्यूस होता है, इंटरफेरॉन प्रोड्यूस होता है। ऐसे और एक क्लास है आपके बॉडी में, a class of lymphocytes called natural killer cells. ये क्लास क्या बनाएगा, मतलब लिम्फोसाइट्स के कुछ ऐसे पर्टिकुलर सेल्स हैं जिनको आप नेचुरल किलर सेल्स बोलते हो। ये natural killer cells non specific होते हैं फंक्शन में। ये कैसे होते हैं, नॉन स्पेसिफिक फंक्शन में होते हैं। नॉन स्पेसिफिक मतलब ये आ, आ, किसी भी एंटीजन के ऊपर स्पेसिफिकली रिएक्ट नहीं करेंगे, इनके सामने जो भी एंटीजन आएगा ये सबको खत्म कर देंगे। मतलब ये देखेंगे नहीं कि वो एंटीजन नुकसान पहुंचा रहा है कि नहीं पहुंचा रहा है, बाहर से कोई भी चीज़ बॉडी में आ रही है तो उसको वो डिस्ट्रॉय कर देंगे। So class of lymphocytes which are called natural killer cells, NK cells, natural killer cells मतलब they are non-specific and they kill all types of antigen. So they are natural killer cells. It is important in non-specific defense against any viral infection and tumors. क्योंकि आपकी बॉडी में कभी-कभी क्या होता है, आपके ही सेल्स की ग्रोथ अनकंट्रोल हो जाती है। मतलब समझो कहीं स्किन पे मेरी स्किन का सेल डिवीजन रुक ही नहीं रहा है, वहां पे कंटिन्यू स्किन के सेल्स डिवाइड होते ही जा रहे, होते ही जा रहे, होते ही जा रहे, और यहाँ पे ऐसे एक ट्यूमर बन गया मेरी स्किन के ऊपर, यहाँ पर ऐसे एक ट्यूमर बन गया है। तो अब वो ट्यूमर अगर मैंने ठीक नहीं किया या उसको रिमूव नहीं किया तो वो कैंसरस हो जाएगा, वो कैंसर बना देगा। तो उस ट्यूमर को जो आगे जाके और बड़ी बीमारी बनाने वाला है, मेरे नेचुरल किलर सेल्स आएंगे और उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो जो ये ट्यूमर बना, ये तो मेरे ही बॉडी के सेल्स थे ना, ये तो बाहर से आए भी नहीं थे। तो नेचुरल किलर सेल्स जो हैं ये नॉन स्पेसिफिक होते हैं, इनको कहीं पर भी खतरा दिखाई देता है, चाहे वो खुद की बॉडी के सेल्स के वजह से खतरा हो या बाहर के एंटीजन के वजह से खतरा हो। इनको ज़रा सी भी भनक पड़ती है कि यहाँ पर ट्यूमर फॉर्मेशन हो रहा है या यहाँ पर कोई वायरस इन्फेक्शन हो रहा है या वायरस बॉडी में घुस गया है, तो ये वहाँ पहुँच जाते हैं, ब्लड के थ्रू ही पहुँचते हैं। तो क्योंकि देखो यहाँ बताया है they mediate through blood and tissues, तो ये ब्लड और टिश्यूज़ के थ्रू ट्रैवल करते हैं और कहीं पर भी जहाँ पर भी अनवांटेड वायरल इन्फेक्शन या अनवांटेड सेल ग्रोथ दिखाई दे रहा है तो ये उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे, और इसीलिए हम इनको बोलते हैं natural killer cells and they are non specific in function. तो हमने फर्स्ट बैरियर पढ़ा epithelial surface. Epithelial surface में हमने देखा स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को बाहर ट्रैप कर लेते हैं, लेकिन फिर भी अगर कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म बॉडी में एंटर कर गए तो हमारे ब्लड में जो नेचुरल सीरम प्रोटीन्स हैं वो सीरम प्रोटीन्स एक्टिवेट हो जाएंगी कैस्केड सिस्टम की मदद से और वो उस पर्टिकुलर वायरल इन्फेक्शन को ख़त्म कर देंगे। लेकिन उस पर्टिकुलर वायरल इन्फेक्शन के वजह से जो बाकी के सेल्स स्टिमुलेट हुए हैं वो सेल्स क्या बनाएंगे, वो सेल्स मैक्रोफाजेस बनाएंगे, मतलब फैगोसाइटिक सेल्स बनाएंगे। फैगोसाइटिक सेल्स कौन से पर्टिकुलर क्लास से बनते हैं, they they are formed from lymphocytes. Phagocytes जो है लिम्फोसाइट से बनते हैं, लिम्फोसाइट्स नहीं ल्यूकोसाइट्स से। ल्यूकोसाइट्स मतलब white blood cell, white blood cell को ल्यूकोसाइट बोलते हैं। ल्यूकोसाइट के दो एग्जाम्पल है, एक लिम्फोसाइट एक मोनोसाइट। सर्कुलेशन वाले चैप्टर में हमने पढ़ा है, प्लीज़ वो वीडियो देखो, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ, आपको सर्कुलेशन एंड रेस्पिरेशन के सारे वीडियोस मिलेंगे। तो फैगोसाइटिक सेल्स प्रोड्यूस होते हैं। फैगोसाइटिक सेल्स का काम होता है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को निगल के उसको खत्म कर देना। और एक आपकी बॉडी में नेचुरल किलर सेल्स प्रेजेंट होते हैं, ये natural killer cells non specific होते हैं। नॉन स्पेसिफिक मतलब ये खुद के बॉडी के सेल्स को भी खा जाएंगे, क्योंकि कहीं पर अगर ट्यूमर बन रहा है तो वो तो खुद के बॉडी सेल्स से ही बनेगा, लेकिन वो अनवांटेड है, तो किसी भी अनवांटेड सेल को ये छोड़ते नहीं है, सबको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। So the tum-, uh, the natural killer cells are non-specific, they destroy any viral infected cells or tumors. तो ये थे आपके दो बैरियर्स। अब आगे के दो बैरियर्स देखते हैं। इतना पक्का समझ में आया है सबको? ऑल राइट ऑल राइट तो अब हम बढ़ेंगे फोर्थ बैरियर की तरफ। फोर्थ बैरियर में हमको क्या बताया गया है, फीवर के बारे में। मैंने आपको लास्ट सेशन में भी बताया था कि जब भी आपको कोई फिजिकल इंजरी होती है, चोट लगती है, टिश्यू डैमेज होता है, तो आपके बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। बॉडी का टेम्परेचर बढ़ना एक्चुअली अच्छा है, क्योंकि जब आपकी बॉडी का टेम्परेचर राइज होगा तो आपकी बॉडी में बाहर से जो भी फॉरेन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स घुसेंगे वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हाई टेम्परेचर की वजह से उनकी डेथ हो जाती है। लेकिन एक चीज़ और याद रखो, ये टेम्परेचर इतना ज़्यादा बढ़ना अच्छा नहीं है कि आपके बॉडी के अलग अलग organs, temperature sensitive organs damage होना स्टार्ट हो जाए। तो टेम्परेचर पर्टिकुलर टाइम के लिए अगर बढ़ रहा है और लेवल में है, मतलब कंट्रोल में है, मतलब वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स को मार रहा है, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म बाहर से आए हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। और अगर ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ गया तो फिर वो टेंशन की बात हो सकती है, लेकिन उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। तो फीवर का काम क्या होता है, ये कैसे बैरियर का काम करती है, ये हमको कैसे प्रोटेक्ट करती है। Increase in body temperature following the infection is a natural defence mechanism. ये एक नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म है। आपको एक छोटी सी चींटी भी काट लेती है तो उसके आजू बाजू का इलाका जहाँ पर आप इचिंग करते हो, खुजली करते हो, वो गर्म हो जाता है। तो ये बॉडी का ना नेचुरल मैकेनिज्म है कि जब भी बाहर का कोई पैथोजन आपकी बॉडी में आएगा तो आपकी बॉडी का टेम्परेचर राइज हो जाएगा।
It helps to accelerate the physiological processes to destroy the invading pathogens. तो इसके वजह से क्या होता है कि आपकी बॉडी का जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो एक्सेलरेट हो जाता है। एक्सेलरेट मतलब वो डबल ट्रिपल स्पीड से काम करने लगता है ताकि आपके बॉडी में घुसने वाले सारे पैथोजेंस मर जाएं। तो बॉडी में घुसे हुए पैथोजेंस को मारने के लिए आपका बॉडी टेम्परेचर राइज होना अच्छा है। Fever stimulates the production of interferon. ये लाइन अंडरलाइन करो, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है कि फीवर की वजह से क्या होता है, आपकी बॉडी में जो इंटरफॉन, इंटरफेरॉन का प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हो जाता है और जितना ज़्यादा इंटरफेरॉन, इंटरफेरॉन बनेगा उतने ज़्यादा बाकी के सेल्स प्रोटेक्ट होंगे, तो इसीलिए इंटरफेरॉन बहुत अच्छा है। So fever stimulates the production of interferon and it helps in recovery from viral infections. देखो कुछ सेल्स जो वायरली इन्फेक्ट हो गए हैं या मिट्टी पे गिरने की वजह से जो वायरस आपकी बॉडी में चला गया है, जो पैथोजन आपकी बॉडी में चला गया है, अब उन इन्फेक्टेड सेल्स को तो हम बचा नहीं सकते, लेकिन जो सेल्स अभी भी बचे हुए हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए हमारी बॉडी इंटरफेरॉन प्रोड्यूस करती है, क्योंकि ये इंटरफेरॉन क्या करेंगे, ये उन हेल्दी सेल्स के बाहर एक प्रोटेक्टिव कोट बना देंगे जिससे वो सेल्स खुद को प्रोटेक्ट कर सके। तो इंटरफेरॉन प्रोडक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा है और ये फीवर की वजह से स्टिमुलेट होता है जिससे आपकी बॉडी का कोई भी इन्फेक्शन स्प्रेड ना हो और आपकी बॉडी का पैथोजन जो है वो एलिमिनेट हो जाए। So this is how your fourth barrier works. और फिफ्थ बैरियर कौन सा है हमारा, अक्यूट फेज प्रोटीन्स, जिसको हम बोलते हैं एपीपी। एपीपी मतलब अक्यूट फेज प्रोटीन्स। इसका मतलब क्या होता है, समझो आपको कोई इंजरी हुई, कोई चोट लगी और उसके वजह से इन्फेक्शन हुआ। Infection on injury leads to a sudden increase in concentration of plasma proteins. मतलब आपको चोट लग गई, आपका स्किन का टिश्यू डैमेज हो गया या आपको इंटरनली कोई चोट लगी जिसकी वजह से आपका टिश्यू डैमेज हो गया और अब वो इन्फेक्शन स्प्रेड हो रहा है। तो जब आपकी बॉडी में इन्फेक्शन स्प्रेड होने लगता है किसी भी इंजरी की वजह से, तो आपकी बॉडी के जो प्लाज्मा प्रोटीन्स हैं, जो हमने पढ़ा था ना सेकंड वाले में, सेकंड वाला जो बैरियर था सीरम प्रोटीन्स जो हमने पढ़ा था, तो आपकी बॉडी में ये सीरम प्रोटीन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ने लगता है, मतलब कैस्केड सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। तो उसके वजह से क्या होता है, उन प्रोटीन्स को, मतलब जब इन्फेक्शन ज़्यादा फैल गया तो एक्स्ट्रा प्रोटीन्स की मदद लगी, तो वो उन एक्स्ट्रा प्रोटीन्स को हम बोलते हैं अक्यूट फेज प्रोटीन्स। क्या बोलते हैं उनको हम? अक्यूट फेज प्रोटीन्स, मतलब जो टेम्पररी पीरियड के लिए प्रोड्यूस हुई हैं लेकिन ज़्यादा अमाउंट में, क्योंकि इन्फेक्शन इतना ज़्यादा हो गया है कि वो नॉर्मल प्रोटीन्स जो ब्लड में प्रेजेंट है उससे कंट्रोल नहीं हो रहा है, अब हमको बाहर से एक्स्ट्रा प्रोटीन्स बनाना पड़ेगा। तो हमारी बॉडी जो एक्स्ट्रा प्रोटीन्स बनाती है, हम बाहर से नहीं लेते हैं, हमारी बॉडी के सेल्स, वाइट ब्लड सेल्स, वो जो एक्स्ट्रा प्रोटीन्स बनाते हैं कॉम्प्लीमेंट कैस्केड सिस्टम की मदद से, उन एक्स्ट्रा प्रोटीन्स को हम बोलते हैं अक्यूट फेज प्रोटीन्स। और प्रोटीन्स का काम क्या होता है? पर्टिकुलर एंटीजन को किल करना। तो यहाँ पर उन प्रोटीन्स के कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं। दीज इंक्लूड, मतलब वो अलग अलग टाइप के प्रोटीन्स के नाम कौन से हैं? सी रिएक्टिव प्रोटीन जिसको सीआरपी बोल सकते हो, मैनोज बाइंडिंग प्रोटीन जो मैनोज शुगर के साथ बाइंड करके काम करती है, alpha one acid protein, sorry alpha one acid glycoprotein, serum amyloid protein etcetera. ऐसे बहुत सारे अलग अलग प्रोटीन्स के नाम हैं, आपको कोई भी दो नाम याद रखने हैं।
इनके नाम का मीनिंग आप समझने जाओगे तो हर एक प्रोटीन का एक बड़ा सा कैस्केड पाथवे है 30-40 स्टेप का। आपको अभी वो समझने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ नाम याद रखने हैं कि कौन सी प्रोटीन्स बॉडी में प्रोड्यूस होती है जब इन्फेक्शन ज़्यादा स्प्रेड हो जाता है। एपीपी मतलब acute phase proteins are believed to enhance host resistance. जब आपकी बॉडी में ये प्रोटीन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है तो आपकी बॉडी और ज़्यादा रेजिस्टेंट हो जाती है। रेजिस्टेंट मतलब स्ट्रांग हो जाती है, आप बाहर से आने वाले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को एंटर नहीं करने देती है। So acute phase proteins they become resistant. ये क्या करते हैं, हमारी बॉडी को एनहांस करते हैं। एनहांस मतलब मदद करते हैं, डेवलप करते हैं, ताकि होस्ट, होस्ट मतलब मैं, मेरी बॉडी में बाहर से अगर कोई पैथोजन आ रहा है तो मेरी बॉडी में पहले तो अगर इन्फेक्शन पहले से इन्फेक्शन है तो अक्यूट फेज प्रोटीन्स बनेंगे। ये अक्यूट फेज प्रोटीन्स नए माइक्रो ऑर्गेनिज्म को अंदर नहीं आने देंगे क्योंकि मेरी बॉडी रेजिस्टेंट हो जाएगी। रेजिस्टेंट मतलब प्रोटेक्टिव हो जाएगी, ओके, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को दूर फेंकेगी। So acute phase proteins are believed to enhance host resistance. It prevents tissue injury. ये और ज़्यादा टिश्यू, टिश्यू को इंजर होने से रोकती है। And it promotes repair of inflammatory lesions. और जहाँ जहाँ पर आपको इन्फ्लेमेशन हुआ होगा, जहाँ जहाँ पर आपका टिश्यू डैमेज हुआ होगा, उस पर्टिकुलर पार्ट को मतलब रिपेयर करने के लिए, देखो जब आपको खुजली होती है तो आपका पूरा स्किन टिश्यू डैमेज हो जाता है, तो वो टिश्यू लेकिन अपने आप रिपेयर भी हो जाता है। तो वो अपने आप रिपेयर कैसे होता है, अगर छोटा मोटा चोट है तो अपने आप रिपेयर हो जाएगा। तो वो किसकी मदद से रिपेयर होता है, अक्यूट फेज प्रोटीन्स की मदद से। तो आज के सेशन में हमने चार बैरियर्स के बारे में पढ़ा innate immunity के। सबसे पहले हमने प्रीवियस सेशन में पढ़ा था epithelial surface. कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपकी बॉडी में एंटर करने से पहले स्किन उसको बाहर रोक देती है। समझो स्किन से वो अंदर चला गया तो म्यूकस मेम्ब्रेन उसको ट्रैप कर लेगी, म्यूकस मेम्ब्रेन भी ट्रैप नहीं कर पाई तो वो ब्लड के अंदर पहुंचेगा। तो ब्लड में क्या प्रेजेंट रहते हैं, एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंसेस प्रेजेंट रहते हैं, जिनको हम सीरम प्रोटीन्स बोलते हैं, जो कॉम्प्लीमेंट कैस्केड की मदद से एक्टिवेट होते हैं, जिसका एक एग्जाम्पल है इंटरफेरॉन्स। इंटरफेरॉन्स क्या करते हैं, जब भी उनके ऊपर कोई वायरस अटैक करता है तो वो बाकी के सेल्स को अलर्ट कर देते हैं कि तुम लोग खुद को बचा लो। तो वो बाकी के सेल्स मदद लेते हैं लिम्फोसाइट्स की, जो प्रोड्यूस करते हैं मैक्रोफाजेस। मैक्रोफाजेस क्या करेंगे, थर्ड वाला जो बैरियर हमने पढ़ा था cellular components in innate immunity, ये सेलुलर सब्सटेंसेस मैक्रोफाजेस जो होते हैं ये हमारे पैथोजन को इनगल्फ कर लेंगे, सीधा निगल लेंगे और काम खत्म। इसका एक एग्जाम्पल हमने देखा था नेचुरल किलर सेल्स, जो नॉन स्पेसिफिक होता है फंक्शन में, जो किसी भी पर्टिकुलर ट्यूमर को या वायरल सेल को किल कर देगा, मतलब ये कुछ डिफ्रेंशिएट नहीं करता है, इसको कोई भी गड़बड़ दिखी तो ये उस सेल को खत्म कर देगा। फिर फोर्थ हमने पढ़ा फीवर के बारे में। समझो इतना सब कुछ करने के बाद भी अगर थोड़े बहुत माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बच गए हैं बॉडी में तो हमारी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है, जिसकी मदद से बॉडी में ज़्यादा इंटरफेरॉन रिलीज होता है और वो इंटरफेरॉन और ज़्यादा सेल्स को प्रोटेक्शन देता है।
और लास्ट में आता है अक्यूट फेज प्रोटीन। समझो बहुत ज़्यादा चोट लगी थी अगर, तो बहुत ज़्यादा चोट लगने की वजह से जो बॉडी में नॉर्मल प्रोटीन्स प्रेजेंट रहते हैं उससे काम नहीं होगा, और प्रोटीन प्रोड्यूस करना पड़ेगा, तो वो और प्रोटीन्स को हम बोलते हैं अक्यूट फेज प्रोटीन्स। ये अक्यूट फेज प्रोटीन्स आपको बाकी के इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करता है, रेजिस्टेंट बना देता है और पहले से जो टिश्यू आपका डैमेज हुआ है उसको रिपेयर करने में हेल्प करता है। तो आज innate immunity का टॉपिक खत्म। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे अक्वायर्ड इम्यूनिटी। आई होप आपको सेशन समझ में आ रहे हैं। मुझे जितना ज़्यादा पॉसिबल हो रहा है मैं उतना फ्रीक्वेंट वीडियोस अपलोड करने की कोशिश कर रही हूँ। थोड़ा सा सब्र रखो, थोड़ा सा कोऑपरेट करो, आपको ऑटोमेटिकली सारी वीडियोस मिलती जाएंगी। बस आप मन लगा के पढ़ते रहो और रिवीजन करते रहो। पहले के जितने भी चैप्टर्स हो गए हैं उन चैप्टर्स को रिवाइज करो। कंट्रोल कोऑर्डिनेशन, कंट्रोल कोऑर्डिनेशन की रट मत लगाओ। जैसे जैसे मुझे टाइम मिलेगा मैं कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन और मॉलिकुलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस के भी वीडियो डालूंगी, लेकिन पहले जो चैप्टर्स हो गए हैं वो तो रिवाइज करो। जो नहीं हुआ है वो आपको मिलेगा, लेकिन जो हो गया है वो रिविजन करते रहो, अच्छे से पढ़ते रहो, मन लगा के पढ़ो, टाइम टेबल फॉलो करो, अपना इंडिविजुअल टाइम टेबल फॉलो करो। एक दिन में छः घंटा कंपलसरी पढ़ना ही पढ़ना है। और अगर कुछ मदद लगे तो हम तो हैं ही। तो GYAN LAB चैनल को फॉलो कर दो, सब्सक्राइब कर दो, इंस्टाग्राम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो। हमने मॉडल सैम्पल पेपर्स भेजे हैं टेलीग्राम ग्रुप पे, तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन करो, अब तक ज्वाइन नहीं किया है, और अपने फ्रेंड्स के साथ इस चैनल को शेयर कर दो। बने रहो हमारे साथ। Thank you, see you soon, stay tuned.